डॉक्टर साहब देखिए ना कमर में मीठा मीठा दरद हो रहा है सुबह और साम होते ही कमर में दरद बढ़ जा रहा है कमरिया डोले गोले गोले राजा जी इस गाना पे आप डांस की है न नहीं डॉक्टर साहब हमको डांस करने नहीं आता है बिल्कुल आप जुट बोल रही है, कोई भी लड़की हो उसको डांस करें नहीं आता हो, ये मैं मान नहीं सकता जी डॉक्टर साहब, आप बिल्कुल सच बोल रहे हैं, कमर बहुत तेज हिला हिला कर नाच रही थी आप एकदम चुप चप रहे हैं, डॉक्टर साहब आप से पुछे हैं, जो लबर लबर बोल रहे हैं, चलिए घर आपका बिवास्ता करती उनको चुप क्यों करा रही हो, सच तो बोल रहे हैं, तुम उनकी पत्नी हो, पत्नी कितरो रहो मैं भी तो पत्नी का फर्जी निभा रही हैं, डॉक्टर साहब दावा देकर जल्दी से चुट्टी करिए, हमको काम पर निकलना है अच्छा ठीक है, आप यही रुकिए और आप बाहर जाए, आप से कुछ बात करनी है डॉक्टर साहब हमसे कौन सी बात पुछना है आपकी औरत बहुत दोगली है, मैं दावा दे देता हूँ और दरत बाढ़ने वाला है, और दोर चार दिना इसे ही छोड़ दीजिए हाँ डॉक्टर साहब, हम भी यही चाहते हैं, आप मेरे लिए भागवान है, साया देने के लिए मैं दावा लिख देता हूँ, जाकर मेडिकल से ले लिजिएगा, दो दिन में ठीक हो जाएगा ठीक है डॉक्टर साहब, चलिए जी घर चला जाए डॉक्टर साहब देखिये न, दिमाग में 24 गंड़ा दर्द कर रहा है, और दावा खाने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है आपका दर्द एक दम ठीक हो जाएगा, आप हमको एक बात बताईए, आपका लड़का और लड़की कितने हैं ये भी कोई पुछने की बात है डॉक्टर साहब, पांच लड़किया और छे लड़के हैं कोई यादा तो नहीं है लो, एक 11 सल में 11 बच्चे और बरावा लाइन में लगा हुआ है हाँ डॉक्टर साहब, सोच रहा हैं कि और दो बच्चे हो याते तो ठीक रहता हाँ ठीक है, आपके हस्बेंड कहा रहते हैं जी, मेरा हस्बेंड दुबई में है आप दूसरे डॉक्टर साह दिखा लीजिए, आदमी है कि बच्चा फ्रेक्टरी, किसका किसका बच्चा है सब सब अल्ला का देन है अगला मरीज भेजो और इसको ले कर जाओ डॉक्टर साह पीठ में दर्ध है, कोई दावा है तो दिजिए न किसके पीठ में दर्ध हो रहा है मेरी पतनी के पीठ में दर्ध है कोई भारी समान उठाई है का, जो पीठ में दर्ध हो रहा है नहीं कोई भारी समान नहीं उठाई है मैं ही रात को पिटाई किये हैं क्यों पिटे हैं कोई पिटने के वज़ा होगा ना हाँ वज़ा है कल दारुपी कराये थे नर्स इसको दर्द किदा वदे दू अवराने दू कल मरी देखा जाएगा